दोस्तों, अगर यूपीआई एप्लीकेशन की बात करूं तो Google पे के साथ में Phone Pe भी मोस्ट पॉपुलर एप्लीकेशन है, जिससे लाखों लोग यूपीआई ट्रांजैक्शंस करते हैं। अगर आप अभी तक नहीं जानते हैं कि Phone Pe को कैसे यूज़ करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। नमस्कार दोस्तों, मैं अभिमन्यु भारद्वाज आपका स्वागत करता हूं my mobile guide में। उस चैनल पर मैं आपके लिए लेकर आता रहता हूं मोबाइल टेक्नोलॉजी से जुड़े हुए ढेर सारे टिप्स और ट्रिक्स। तो अगर आप नए हैं, चैनल सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए, उसी से आपको लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन मिलने वाले हैं। और चलिए अब जानते हैं कि Phone Pe को कैसे यूज़ करते हैं और क्या उसमें नई विशेषताएं दी गई हैं।
सो दोस्तों, Phone Pe को आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। सो जब पहली बार आप इसे ओपन करेंगे तो आपको सबसे पहले यहाँ पर मोबाइल नंबर डालने का ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पर हम मोबाइल नंबर एंटर कर देते हैं। मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद आपको इसे यहाँ से प्रोसीड करना है और आपके फ़ोन से एक एसएमएस भेजा जाएगा आपके नंबर पर। तो यहाँ से आपको इसे अलाउ करना होगा। Phone Pe आपके कॉन्टैक्ट का एक्सेस भी माँगता है तो आपको इसे भी अलाउ करना होगा। इसके बाद यहाँ पर ये आपकी डिवाइस लोकेशन को भी माँगता है तो इसको भी आपको अलाउ करना होगा। ये वैसे आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप किन किन परमिशंस को अलाउ करते हैं और किन्हें डिनाई करते हैं। कुछ परमिशन को डिनाई कर देंगे तो ऐसा नहीं है कि एप्लीकेशन काम नहीं करेगी, करेगी, लेकिन कुछ फंक्शंस इसके वर्किंग नहीं करेंगे। तो फ़िलहाल हमारा जो Phone Pe है हमारे फ़ोन में इंस्टॉल हो गया है और यहाँ पर आप सबसे ऊपर देखेंगे आपको यहाँ पर ऐड बैंक अकाउंट का ऑप्शन मिलेगा। इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर transfer money to account, to self और बैंक बैलेंस का ऑप्शन मिलेगा। अब जो नंबर आपने अपने Phone Pe में एंटर किया है, अगर उस नंबर से कोई बैंक अकाउंट लिंक है, यानी बैंक में आपका जो अकाउंट है उसमें वो नंबर अटैच्ड है, तो आप उस बैंक अकाउंट को सीधे सीधे यहाँ से जोड़ सकते हैं। इसके लिए आपको ऐड बैंक अकाउंट पे टैप करना है, अपनी बैंक को सेलेक्ट करना है। जैसे मैं यहाँ पे आईसीआईसीआई पे टैप करता हूँ तो Phone Pe द्वारा आपके उस बैंक को एक एसएमएस भेजा जाएगा और ये वेरीफाई किया जाएगा क्या ये आपका जो नंबर है आपके उस अकाउंट से लिंक है या नहीं। अगर ऐसा नहीं होगा तो वो जो नंबर है वो फाइंड नहीं किया जाएगा। कुछ इस तरह का मैसेज आएगा, no bank account return by your bank, please make sure that mobile banking has been activated for your bank account and try again. तो अगर आपके बैंक में आपका नंबर नहीं है तो जाइए पहले नंबर को रजिस्टर करवाइए। बैंक अकाउंट को कनेक्ट करने के बाद आप यहाँ से ट्रांसफ़र मनी वाले ऑप्शन पे जाके किसी भी व्यक्ति को पैसे भेज सकते हैं। उन लोगों को पैसा भेजना ज़्यादा आसान है जिन लोगों के फ़ोन में पहले से Phone Pe है। अब ये कैसे पता चलेगा कि किसी के फ़ोन में Phone Pe है या नहीं है? तो जब आप यहाँ कॉन्टैक्ट पे टैप करेंगे और यहाँ पे स्टार्ट your first payment पे जाएंगे तो आपके फ़ोन के सारे कॉन्टैक्ट नंबर आपको यहाँ पे दिखाई दे जाएंगे। तो अब जिस व्यक्ति ने अपने फ़ोन में Phone Pe इंस्टॉल किया होगा उसके आइकन पर, प्रोफाइल पिक पर आपको पे का ऑप्शन दिखाई देगा। बस आप उसको सेलेक्ट कर लीजिए। सेलेक्ट करने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर उसका बैंकिंग नेम भी लिखा हुआ आ रहा है। तो अगर आप चाहें तो टेस्टिंग के लिए आप एक रुपया भेज सकते हैं या फिर यहाँ से सीधे मैसेज कर सकते हैं। अगर आप कोई पर्टिकुलर अमाउंट भेजना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको सिर्फ वो अमाउंट टाइप करना है। जैसे मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ और इसे यहाँ से आपको सेंड पे टैप करना है। टैप करने के बाद अगर आपने बैंक अकाउंट अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर रखा है तो आपको बैंक अकाउंट सेलेक्ट करना है, उसकी यूपीआई पिन डालनी है और सेंड कर देना है। तो ये जो पैसा है ये उस व्यक्ति के पास चला जाएगा। तो यहाँ पर ये जो ऑप्शन है ये है बैंक बैलेंस का। सीधे अगर आपको अपने अकाउंट का बैंक बैलेंस चेक करना हो तो आप बैंक बैलेंस वाले ऑप्शन पर जा सकते हैं। मुझे इसका सबसे जो यूज़फुल ऑप्शन लगा है वो लगा है Phone Pe एटीएम वाला। मान लीजिए आपके शहर में कई सारे एटीएम्स हैं, चक्कर लगा लगा के थक गए हैं और आप अपने शहर में एटीएम्स नहीं ढूंढ पा रहे हैं, तो यहाँ पर Phone Pe ने एक नई सर्विस शुरू की है, Phone Pe एटीएम। इस पर आपको टैप करना है। ये आपके आसपास के जितने भी Phone Pe एटीएम बनाए गए होंगे उनको यहाँ पे सर्च करके दिखा देगा। असल में Phone Pe एटीएम वो कुछ शॉप्स हैं, वहाँ पर Phone Pe ने जाके अपने एटीएम छोटे-छोटे बना दिए हैं। छोटे दुकानदार हैं या आ, कोई मॉल है, छोटा सा आपका प्रोविज़न स्टोर है, जनरल स्टोर है, उन लोगों को Phone Pe ने Phone Pe एटीएम बनाया है। तो आपके नज़दीकी जितनी भी Phone Pe एटीएम्स होंगे उनकी लिस्ट आपको मिल जाएगी, जैसे मुझे यहाँ पर मिल रही है। अब एटीएम से पैसा अगर मैं नहीं निकाल पा रहा हूँ तो मुझे इस शॉप पर जाना है और इस पर यहाँ पर टैप कर देना है। तो यहाँ पे मुझे शॉप का एड्रेस मिल जाएगा और यहाँ पे आप उसको चाहें तो कॉल कर सकते हैं। तो यहाँ पे जब विड्रॉल कैश वाले ऑप्शन पे जाएंगे तो यहाँ पे आपको वो अमाउंट टाइप करके उसको भेजना है जितना कैश आपको चाहिए। तो यहाँ पे आप उसको एंटर करेंगे। उसके बाद यहाँ से आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा पे टू विड्रॉल का। जैसे मैं सौ रुपये यहाँ पे डाल देता हूँ तो यहाँ पे आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा पे टू विड्रॉल का। यानी करना क्या है कि अपने Phone Pe से सामने वाले दुकानदार को या किसी व्यक्ति को आपको उसके अकाउंट में पैसे डालने हैं और उतने पैसे उससे कैश के रूप में ले लेने हैं। तो इस तरह से जो Phone Pe एटीएम है वो काम करता है। तो कभी इमरजेंसी में आप इसको इस्तेमाल करके देखिएगा, ये शायद आपके काम आ जाए। अब चलिए इसको और अच्छे से कुछ समझ लेते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि नीचे इसमें ढेर सारे ऑप्शन दिए गए हैं। मोबाइल रिचार्ज का है, DTH, electricity, credit card bill, post paid अगर आपका कोई बिल आता है, एलआईसी का प्रीमियम आप इसे भर सकते हैं। कहीं किसी संस्था में आपको डोनेशन देनी है तो वो आप यहाँ से सीधे दे सकते हैं। इसके अलावा आप एक गैस सिलेंडर बुक कर सकते हैं, ब्रॉडबैंड कनेक्शन का जो पैसा है वो आप दे सकते हैं, लैंडलाइन का बिल भर सकते हैं, पानी का बिल भर सकते हैं, इंश्योरेंस का प्रीमियम भर सकते हैं। साथ में यहाँ पर Phone Pe गिफ्ट कार्ड का ऑप्शन आपको मिलता है। तो यहाँ से आप एक गिफ्ट कार्ड जनरेट करने के बाद में लोगों को भेज सकते हैं ताकि वो अपने कोई भी शॉपिंग है कुछ कर पाएँ। इसके बाद देखेंगे यहाँ पे नीचे सब्सक्रिप्शन का ऑप्शन है। तो अगर आप हॉटस्टार प्रीमियम या कोई भी ऐसी ओटीटी सर्विस है जिसका आपने सब्सक्राइब कर रखा है तो आप सीधे सीधे यहाँ से उसको रिचार्ज करा सकते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे नीचे स्कूल फ़ीस का ऑप्शन दिया गया है Phone Pe में, तो सीधे आप किसी भी स्कूल की फ़ीस को यहाँ से भर सकते हैं। फास्टैग को रिचार्ज कर सकते हैं, लोन का अमाउंट को भर सकते हैं। Google पे अगर आपको रिचार्ज करना है, Google पे में अगर आपको पैसा डालना है तो आप डाल सकते हैं।
यहाँ पे आप डेटा कार्ड अगर रिचार्ज करना चाहते हैं तो भी आप Phone Pe से कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको नीचे स्टोर का ऑप्शन मिलेगा, तो आसपास के जितने भी शॉपिंग स्टोर्स होंगे, ग्रॉसरी शॉप होगी, हैंडीक्राफ्ट के जो स्टोर होंगे, फ्यूल पंप होगी, उसके लिए आप यहाँ से सीधे सीधे सर्च कर सकते हैं। ये जो ऑप्शन है वो लगभग लगभग गूगल मैप के जैसा है कि गूगल मैप में ये सारे ऑप्शन आते हैं कि कौन सी चीज़ कहाँ पर है। जैसे ग्रॉसरी स्टोर आपको सर्च करना है तो आप यहाँ से सीधे कर सकते हैं और वहाँ पर ज़रूरी और वहाँ पर जहाँ तक और वहाँ पर आपको Phone Pe की जो सुविधा है वो भी मिलेगी। यहाँ पे आप देख रहे हैं बीच में एक स्विच का बटन दिया गया है। अब जैसे हम इसे स्विच करेंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे जो मोस्ट पॉपुलर एप्लीकेशंस हैं वो आपको यहाँ पे दिख जाएंगी। यहाँ पे फूड एप्लीकेशंस हैं, गेम एप्लीकेशंस हैं, ग्रॉसरी, हेल्थ एंड फिटनेस है, शॉपिंग है, ट्रैवल एंड टैक्सी। तो सीधे सीधे आप यहाँ से कोई भी एप्लीकेशन ओपन कर सकते हैं। जैसे स्विगी को ओपन कर लेते हैं तो सीधे आप Phone Pe से उस एप्लीकेशन पर ऑर्डर कर सकते हैं। तो इस तरह से आप सीधे Phone Pe से इन सभी एप्लीकेशन से कुछ ना कुछ शॉपिंग कर सकते हैं और ऑर्डर कर सकते हैं। तो इस तरह से ये जो स्विच वाला ऑप्शन है वो काफ़ी अच्छा है। यहाँ पर आप देखेंगे माई मनी का ऑप्शन है और यहाँ पर आपको liquid funds, super funds, tax saving funds, gold में आप इन्वेस्ट कर सकते हैं सीधे सीधे। अगर आप म्यूचुअल फंड्स में इंटरेस्ट रखते हैं तो भी आप यहाँ से इन्वेस्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आप टैप करके डिजिटल गोल्ड खरीद सकते हैं और जब चाहे उसको बेच सकते हैं। डिजिटल गोल्ड खरीदने के लिए आपको सीधे बाय now पर टैप करना है। जैसे यहाँ पे दो तरह के गोल्ड का ऑप्शन दिया गया है तो हम इसको टैप करते हैं और यहाँ पर आप देखेंगे बाय इन रुपीज़ लिखा हुआ है और यहाँ पर करंटली जो गोल्ड का रेट है वो दिया गया है, ये बदलता भी रहता है। तो आप यहाँ पे दस रुपये से स्टार्ट कर सकते हैं और एक हज़ार रुपये तक के नीचे क्विक का ऑप्शन दिया गया है। दस रुपये जब आप टैप करेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे दस रुपये में जितना गोल्ड आपका आएगा वो यहाँ पे आपको दिख जाएगा। इसी तरह से एक हज़ार पे जब आप टैप करेंगे तो आपको यहाँ पे दिख जाएगा कि आपने कितना गोल्ड परचेज़ किया है। ये जो गोल्ड है ये आपके Phone Pe अकाउंट में ही रहेगा, यानी ये एक तरीके से डिजिटल गोल्ड होगा और जब चाहे आप इसको बेच भी सकते हैं। यहाँ पे आप टैप करेंगे तो आपके पास जितना भी गोल्ड होगा आपने ख़रीदा होगा वो आप यहाँ पे डालेंगे, आप कितने ग्राम बेचना चाहते हैं तो आपने टैप किया और यहाँ पे आपको दिख जाएगा कि इतने ग्राम गोल्ड बेचने पर आपको कितने रुपए मिलेंगे। नीचे से आप प्रोसीड टू पेमेंट पे टैप करेंगे तो ये जो पैसा है वो आपके अकाउंट में आ जाएगा। तो यहाँ इस तरह से आप गोल्ड में इन्वेस्ट कर सकते हैं। यहाँ नीचे आपको सीधे सीधे वॉलेट्स का ऑप्शन मिलेगा, जैसे PhonePe wallet, PhonePe gift card का, जियो मनी, फ्री रिचार्ज और एयरटेल मनी का। और सबसे लास्ट में आपको मिलेगा हिस्ट्री का ऑप्शन। तो अब तक आपने जितने लेन देन किए होंगे उन सभी का जो लेखा जोखा है आपको हिस्ट्री वाले ऑप्शन में मिल जाएगा। सबसे ऊपर अगर आप देखेंगे तो आपको यहाँ पे मिलेगा क्यू आर कोड का ऑप्शन, जिस पे टैप करने पर आपके सामने आपके फ़ोन का जो कैमरा है वो ओपन हो जाएगा और यहाँ पर ये है direct scan to pay option, यानी आपको कोई चीज़ नहीं ओपन करनी है। आप किसी शॉप पे गए हैं और वहाँ पर क्यूआर कोड लिखा हुआ आपको दिख गया, क्यूआर कोड की पिक्चर दिख गई, तो आपको ये विंडो ओपन करनी है, क्यूआर कोड को स्कैन करना है और सीधे सीधे पे कर देना है। तो अगर आप अपना क्यूआर कोड किसी को देना चाहते हैं कि भैया ये मेरा नंबर मत लो ना, मेरा यूपीआई मुझे पता है, मुझे मेरा क्यूआर कोड स्कैन करो और पेमेंट कर दो, तो यहाँ पर आपको प्रोफाइल पिक पे जाना है, इस पर टैप करना है। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा माई क्यूआर कोड का, इस पर आपको टैप कर देना है। अगर आपका बैंक अकाउंट आपके Phone Pe से कनेक्टेड होगा तो यहाँ पर आपको आपका क्यूआर कोड मिल जाएगा। आप उसको दिखा दीजिए किसी व्यक्ति को और वो उसे स्कैन करके आपको पेमेंट कर देगा। तो इस तरह से जो Phone Pe है वो आपके बहुत काम आ सकता है। ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको कुछ पूछना हो तो नीचे कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।